साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है पिता। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, दोपहर का समय था। राघव गर्मी से परेशान था, पसीने से तरबतर। बहुत देर से वो किसी रिक्शा का इंतज़ार कर रहा था, मगर ना जाने उस दिन कोई रिक्शा उधर से निकला ही नहीं। काफ़ी इंतज़ार करने के बाद राघव को एक बैटरी रिक्शा अपनी तरफ आता हुआ दिखाई दिया। राघव ने हाथ दिया, मगर वो रिक्शा रुकने के बजाय आगे चला गया। फिर थोड़ी दूर जाकर वो रिक्शा रुक गया। राघव भागकर रिक्शे के पास पहुंचा तो अगली सीट पर ड्राइवर की बगल में एक पाँच छः साल का बच्चा बैठा हुआ था, जो हाथ में मूंगफली का पैकेट लिए चबाए जा रहा था। रिक्शे वाले ने राघव से जाने की जगह पूछी और कुछ सोचकर वो राघव को रिक्शे में बिठाने के लिए राजी हो गया। लेकिन रिक्शे वाले ने राघव के सामने ये शर्त रखी कि वो दो तीन जगह रुकते हुए जाएगा, अगर ऐतराज ना हो तभी वो रिक्शा में बैठे। अब इस कड़कड़ाती हुई धूप में चलने से अच्छा रिक्शा के छाया में राघव ने सोचा कि वो अपने सफ़र को तय करेगा। इसीलिए राघव रिक्शे वाले की बात को मानकर उसके रिक्शा में जाकर बैठ गया। अगली सीट पर वो बच्चा और रिक्शा चालक आपस में बातें करते हुए जा रहे थे। दोनों की बातें सुनकर राघव को पता चला कि वो दोनों बाप बेटे हैं और उनकी बातचीत से राघव को ये समझ में आया कि आज उस बच्चे का जन्मदिन है और उसका पिता अपने बेटे को रिक्शे पर शहर घुमाने निकला है और वो हर बिल्डिंग चौराहे की तरफ उंगली करके उस जगह के बारे में अपने बेटे को बता रहा था। शर्त के मुताबिक रास्ते में कई जगह रिक्शा रुकता रहा। पिता तेज निगाहों से सड़क पर खाने पीने की दुकानें ढूंढ रहा था और हर दुकान पर वो बेटे की तरफ देखकर पूछता, ये खाओगे? और बेटा ना में गर्दन हिला देता था, क्योंकि उसे पहली बार मोमोज खाने थे और पिता उसे समझा रहा था कि मोमोज मैदे से बनता है, वो नुकसान करेगा, फल खाओ, जूस पियो। पर बच्चे को तो मोमोज ही चाहिए थे, क्योंकि उसके दोस्तों ने उस चीज़ की बहुत तारीफ कर रखी थी। ऐसे ही कई दुकानें गुजरती जा रही थी, पर बेटा राजी नहीं हुआ कुछ भी खाने को सिवाय मोमोज के। जब नफ़ा नुकसान समझाकर वो रिक्शा वाला थक गया तो एक सौदे पर उतर आया और बेटे से बोला कि मैं तुम्हें मोमोज खिलाऊंगा, पर पहले जूस वगैरह पी लो, कुछ खा लो जो शरीर को लगे।
अब बेटा पिता की बात मान गया तो रिक्शे वाले ने सबसे पहले गन्ने की जूस की दुकान पर रिक्शा रोका और पिता ने जूस वाले को ढेर सारी हिदायतें दी कि क्या डालना है क्या नहीं, बिना बर्फ़ का बनाना है। कुछ देर के बाद बेटा जूस पी रहा था और पिता अपने बेटे को जूस पीता हुआ देखकर अपना गला तर कर रहा था। मोमोज के लालच में बेटे ने गन्ने के रस से भरा हुआ पूरा गिलास खत्म कर दिया और आगे एक ठेले पर तरबूज कटवाकर रिक्शा वाले ने बेटे के सामने रखा तो उसने मुंह बनाकर कह दिया, पापा मुझे ये अच्छा नहीं लगता। तब पिता ने नमक की डिब्बी उठाकर तरबूज पर डाला और कहा कि लो, अब इसमें स्वाद आ गया है। बच्चा फिर भी राजी नहीं था और पिता उस वक्त झूठ से लेकर साजिश तक हर एक चीज़ करने के लिए तैयार था कि बस उसका बेटा वो तरबूज खा ले। खैर, वो बच्चा परपंच में फंसकर पिता की बात मानकर तरबूज खाना शुरू कर चुका था और थोड़ा बहुत स्वाद का आनंद लेते हुए उसने तरबूज खा ही लिया। रिक्शा आगे बढ़ी और रास्ते में कई मोमोज की दुकानें गुजरी। लड़का हर दुकान के आगे पिता की आस्तीन खींचता और पिता हर बार कहता, रुको, आगे रोक रहे हैं। चलते चलते गाड़ी एक मोमोज की दुकान पर रुकी। राघव ये नहीं समझ पा रहा था कि अब तक सबसे अच्छी चीज ढूंढने वाला पिता इतनी बड़ी बड़ी दुकानें छोड़कर यहाँ इस छोटी सी रेहड़ी पर क्यों रुका है। और रिक्शा वाला रेहड़ी वाले से लाल चटनी ना देने की हिदायत के बाद प्लेट में मोमोज लेकर बेटे के पास आया। मोमोज को बीच में से तोड़ा और फूंक से ठंडा करके बेटे को खिलाने लगा। बेटे ने मोमोज खाया तो उसका मुंह बन गया। कहने लगा, पापा इसका स्वाद तो बहुत गंदा है, मेरे दोस्त तो बहुत तारीफ करते हैं। रिक्शे वाला बोला, अरे पगले, देख लिया ना, अब आगे से इसे मत खाना, ये स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता। बच्चा पिता की बात समझ गया था कि मोमोज नुकसानदेह हैं, लेकिन उसे नहीं पता था कि पिता ने इसके पीछे कितना दिमाग लगाया था। वैसे भी राघव को दूसरी ओर उतरना था और रिक्शा दूसरी ओर था। राघव फिर भी बैठा हुआ था। ना जाने क्यों राघव को उस पिता और पुत्र की आपसी बातचीत अपनी ओर खींच रही थी। तभी रिक्शा चालक ने राघव को आवाज देकर कहा कि अगले मोड़ से वो अपने घर के लिए मुड़ जाएगा, आप जहां उतरना चाहते हैं वहां उतर जाएं। राघव ने कहा, वहां फूलों की दुकान है, वहां पर रोको। उस रिक्शा चालक ने फूलों की दुकान पर रिक्शा रोक दिया। राघव उतरा और जल्दी से उसने फूलों की दुकान से एक सुंदर सा गुलाब लिया और रिक्शा में बैठे हुए लड़के को देकर कहा, इसे अपने पिता को दे दो।
रिक्शा वाला राघव को हैरानी से देखने लगा। राघव ने रिक्शा वाले को किराए के पैसे दिए तो वो लड़का राघव को बोल पड़ा, भैया मुझे ये फूल अपने पापा को क्यों देना है? राघव कहने लगा, शायद शब्दों में मैं तुम्हें समझा ना सकूं, मगर जब तुम बड़े हो जाओगे तो स्वयं ही समझ जाओगे कि एक पिता और उसका किरदार क्या होता है। राघव की बात सुनकर रिक्शा चालक की आंखें भीग गई और ये सब देखकर वो लड़का अपने पिता को फूल देकर उनके सीने से लगकर मुस्कुरा उठा और राघव भी अपने घर की ओर बढ़ गया। एक पिता हमेशा अपने बच्चे को सही सीख देने की कोशिश करता है। साथ संगत जी, एक पिता पुत्र साथ साथ टहलने के लिए निकले। वो दूर खेतों की तरफ निकल आए। तभी बेटे ने देखा कि रास्ते में पुराने हो चुके एक जोड़ी जूते उतरे पड़े हैं, जो कि पास के खेत में काम कर रहे एक गरीब मजदूर के थे। तभी बेटे को मजाक सूझा। उसने पिता को कह दिया, क्यों ना आज की शाम को थोड़ा यादगार बनाएं, आखिर मस्ती ही तो आनंद का स्रोत है। पिता ने हैरानी से बेटे की ओर देखा। बेटा बोला, हम ये जूते छुपाकर झाड़ियों के पीछे छिप जाएंगे। जब वो मजदूर इन्हें यहाँ नहीं पाएगा और वो घबरा जाएगा तो बड़ा मजा आएगा। उसकी तलब देखने लायक होगी और इसका आनंद मैं जीवन भर याद रखूंगा। पिता बेटे की बातों को ध्यान से सुनकर बोले, बेटा, किसी गरीब और कमजोर के साथ, उसकी ज़रूरत की वस्तु के साथ इस तरह का मजाक कभी ना करना। जिन चीज़ों की तुम्हारी नज़रों में कीमत नहीं, वो उस गरीब के लिए बहुत कीमती हैं। तुम्हें ये शाम यादगार ही बनानी है तो आओ हम इसके जूतों में कुछ सिक्के डाल देते हैं और छुप जाते हैं, फिर देखते हैं कि यह मजदूर क्या करेगा। पिता ने ऐसा ही किया और दोनों पास की झाड़ियों में छुप गए। मजदूर ने अपना काम खत्म किया। उसने जैसे ही एक पैर में जूते डाले, उसे किसी कठोर चीज का आभास हुआ। उसने जल्दी से जूते हाथ में लिए और देखा कि अंदर तो सिक्के पड़े हैं। मजदूर को बड़ी हैरानी हुई। वो सिक्के हाथ में लेकर ध्यान से देखने लगा। फिर वो इधर उधर देखने लगा कि उसकी मदद किसने की है। जब दूर दूर तक उसे कोई नजर नहीं आया तो उसने वो सिक्के अपनी जेब में डाल लिए। फिर उसने दूसरा जूता उठाया, उसमें भी सिक्के थे। मजदूर तो भाव विभोर हो गया। वो घुटनों के बल जमीन पर बैठकर आसमान की तरफ देखकर बोला, प्रभु, आज आप ही किसी रूप में यहाँ आए थे। समय पर प्राप्त इस मदद के लिए आपका बहुत धन्यवाद, और जिसने भी आपके माध्यम से ये मदद की है उसका भी धन्यवाद। आपकी सहायता और दयालुता के कारण आज मेरी बीमार पत्नी को दवा और मेरे भूखे बच्चों को रोटी मिल जाएगी। तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद हो प्रभु। मजदूर की बातें सुनकर बेटे की आंखों में आंसू आ गए। पिता ने बेटे को गले लगाते हुए कहा, क्या तुम्हारी मजाक वाली बात से जो आनंद तुम्हें जीवन भर याद रहता, उसकी तुलना में इस गरीब के आंसू और दिए हुए आशीर्वाद तुम्हें जीवन पर्यंत जो आनंद देंगे वो उससे कम है क्या? बेटा बोला, पिताजी, आज आपसे मुझे जो सीखने को मिला है उसके आनंद को मैं अंदर तक अनुभव कर रहा हूँ। अंदर में एक अजीब सा सुकून है। आज के इस आनंद को मैं जीवन भर नहीं भूलूंगा। आज मैं उन शब्दों का मतलब समझ गया जिन्हें मैं पहले कभी नहीं समझा था। आज तक मैं मज़ा और मस्ती मजाक को वास्तविक आनंद समझता था, पर आज मैं समझ गया हूँ कि लेने की अपेक्षा देना कहीं अधिक आनंददायी है। साध संगत जी, ऐसी सीख एक पिता ही अपने बेटे को दे सकता है। अगर आज की ये साखी अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.